नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sameer Pathshala में। दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एक Indian Novelist को जिसका नाम है Anita Desai। Anita Desai के मैं इस वीडियो में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को लेकर आया हूं, लेकिन दोस्तों मैं आपको जैसे जैसे क्वेश्चंस को सोल्व कराता जाऊंगा इनकी एडिशनल इंफॉर्मेशन भी देता जाऊंगा। वैसे तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो 10 ही हैं, लेकिन मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर दूंगा इसमें, क्योंकि मैं इन्हें साथ साथ एक्सप्लेन भी करता रहूंगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं इस वीडियो में आगे। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, when Anita Desai born. Anita Desai जो है कब बॉर्न हुई थी? तो दोस्तों आपके सामने ये चार ऑप्शंस हैं, इन चारों में से आपको करेक्ट आंसर देना है। पेपर में भी आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ही मिलते हैं, जिन्हें हम दोस्तों मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस कहते हैं। इसी तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में भी मिलते हैं। दोस्तों एक और चीज मैं बताता हूं कि Anita Desai जो है इनका जन्म कब हुआ था, इस क्वेश्चन में पूछा गया था। लेकिन राइटर को जब हम पढ़ते हैं तो हम ये सोचते हैं कि इनकी डीओडी भी जान लेते हैं। तो Anita Desai, जब मैं इस वीडियो को आज बना रहा हूं तब तक अनीसा, Anita Desai जो है वो लिविंग है, तो इनकी डीओडी खोजने की जरूरत नहीं है आपको, ये अभी भी लिविंग है। क्योंकि ऐसा इसलिए होता है कि जो राइटर्स होते हैं, जो पोएट्स होते हैं, नॉवलिस्ट होते हैं, उनको उनकी डेथ के बाद ही ज्यादातर फेम मिलता है। लेकिन Anita Desai एक ऐसी Indian Novelist हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर जानी जाती हैं और ये अभी लिविंग भी हैं। तो दोस्तों आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है, तो मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूं। दोस्तों 24 जून 1937 को Anita Desai का जन्म हुआ था, ठीक है। तो ए इसका जो है दोस्तों करेक्ट आंसर है। दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको और चीज भी बताना चाहता हूं, जो Indian father of Indian English poetry हैं जिनका नाम निजिम इजिकिल है, उनका जन्म हुआ था दोस्तों 16 दिसंबर 1924 को। फिर दोस्तों तीसरा है 31 मार्च 1934। 1934 में किसका जन्म हुआ था दोस्तों? कमला दास का जन्म हुआ था, ठीक। कमला दास भी इंडियन राइटर हैं, इन्हें भी Sahitya Akademi Award मिला था 1985 में। इसके अलावा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जो है आपके सामने इनका है मुल्क राज आनंद। मुल्क राज आनंद, मुल्क राज आनंद का जन्म हुआ था 12 दिसंबर 1905 को, ठीक। ये चारों इंडियन राइटर के मैंने आपको डेट ऑफ बर्थ बता दिए। तो यहां पर इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो क्या है? ए इसका करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। How many times Anita Desai has been shortlisted for the Booker Prize?
Anita Desai कितनी बार, उनका नाम कितनी बार शॉर्टलिस्ट कर दिया गया है, किसके लिए? बुकर प्राइज के लिए। बुकर प्राइज के लिए Anita Desai का कितनी बार नाम जो है शॉर्टलिस्ट किया गया था? तो इसमें आपके पास दोस्तों चार ऑप्शंस हैं, एक बार, दो बार, तीन बार या फिर चार बार। तो आपको इसका करेक्ट आंसर मैं दोस्तों बता देता हूं, इसका करेक्ट आंसर है थ्री टाइम्स। थ्राइस इनका नाम जो है शॉर्टलिस्टेड किया गया था बुकर प्राइज के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री है, which is first published novel by Anita Desai. Anita Desai के द्वारा फर्स्ट पब्लिश्ड नोवेल कौन सा है? अगेन आपके सामने दोस्तों चार ऑप्शंस हैं, ये Anita Desai के चारों के चारों नॉवेल्स हैं। ठीक है, अनीसा, Anita Desai क्या है? एक नॉवेलिस्ट हैं, इंडियन नॉवेलिस्ट हैं। Anita Desai के जो फादर हैं वो कहां से थे? बंगाल से थे। और Anita Desai की जो मदर थी वो कहां से थी? वो जर्मन लेडी थी। तो इनके पेरेंट्स की डिटेल मैंने आपको बता दी। यदि प्रेजेंट की बात की जाए तो Anita Desai दोस्तों अभी अमेरिका में रहती हैं। ठीक है, आपको ये इंफॉर्मेशन भी मिल गई। तो इनका फर्स्ट पब्लिश्ड नोवेल के बारे में यहां पर पूछा जा रहा है क्वेश्चन नंबर थ्री में। आपके सामने दोस्तों चार ऑप्शंस हैं, और voices in the city, bye bye blackbird, in custody, cry the peacock. तो इनका दोस्तों सबसे पहला जो नोवेल है वो है क्राई द पिकॉक. ये कब आया था दोस्तों? इनका उन्नीस सौ तिरसठ में आया था। 1963 में इस नोवेल को इन्होंने पब्लिश कराया था। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। When Anita Desai won Padma Bhushan award. Anita Desai को दोस्तों एक बार पद्मा भूषण अवार्ड भी दिया गया था। वो कब दिया गया था? इसमें आपको दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं, फिर से चारों में से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो दोस्तों इसमें करेक्ट आंसर जो है बी, Anita Desai को पद्मा भूषण अवार्ड दिया गया था दोस्तों 2014 में। ठीक, अगर मैं इसकी बात करूं तो Rabindranath Tagore को 1913 में क्या दिया गया था दोस्तों? Nobel prize. 2014 में Anita Desai को पद्मा भूषण अवार्ड दिया गया था। 1948 में दिया गया था टी एस इलियट को नोबेल प्राइज। और सी की बात करूं तो दोस्तों Anita Desai को Sahitya Akademi Award मिला था 1978 में। तो ये चारों मैंने आपको बता दिया है, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर है दोस्तों वो कब है? 2014 में Anita Desai को पद्मा भूषण अवार्ड दिया गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव है, when Anita Desai won Sahitya Akademi award. आपके सामने ये चार ऑप्शंस हैं। पिछले ही क्वेश्चन में मैंने आपको इसमें दोस्तों आंसर दे दिया है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। मैंने आपको बताया था कि मैं आपको डिटेल बताता हुआ चलूंगा तो आपको 10 क्वेश्चन में ही बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा।
2014 में Anita Desai को पद्मा भूषण अवार्ड दिया गया था। 1932 में दोस्तों दिया गया था क्या नोबेल प्राइज किसे? जॉन गाल्सवर्दी को। और 1978 में दोस्तों Anita Desai ने जीता था क्या? Sahitya Akademi Award. और 1985 में कमला दास ने जीता था क्या? Sahitya Akademi Award. अब बात करते हैं इस क्वेश्चन की कि Anita Desai को Sahitya Akademi Award कब दिया गया था? कब? 1978 जो है दोस्तों 1978 इसका करेक्ट आंसर है, सी इसका करेक्ट आंसर है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। Which work Anita Desai won Sahitya Akademi Award? किस वर्क के लिए Anita Desai को Sahitya Akademi Award दिया गया था? तो आपके सामने दोस्तों चार ऑप्शंस हैं, चारों के चारों ऑप्शंस बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, चारों वर्क जो हैं Anita Desai के बहुत ही ज्यादा खास हैं। पहला है दोस्तों फायर ऑन दी माउंटेन, दूसरा है ग्रीन लाइट ऑफ डे, तीसरा है दोस्तों फास्टिंग फीस्टिंग, चौथा है इन कस्टडी। ये चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं। आपका क्वेश्चन ये है कि किस वर्क के लिए Anita Desai को Sahitya Akademi Award जो है वो दिया गया था। तो मैं दोस्तों आपको बता देता हूं, Sahitya Akademi Award Anita Desai को दिया गया था फायर ऑन द माउंटेन. ये वर्क इनका लिखा गया था दोस्तों 1977 में, और Anita Desai को इस वर्क के लिए Sahitya Akademi Award मिला था दोस्तों कब? 1978 में। ठीक, अब मैंने आपको जब मैं पीछे क्वेश्चंस आपको पढ़ा रहा था तो ये बताया था कि Anita Desai का जो नाम है वो 3 बार शॉर्टलिस्टेड किया गया था। किसके लिए? बुकर प्राइज के लिए, राइट। जो बातें मैं आपको बता रहा हूं वो ध्यान से सुननी है। Anita Desai का नाम 3 बार शॉर्टलिस्टेड किया गया था, किसके लिए? बुकर प्राइज के लिए। अब कौन कौन से वर्क हैं जिनकी वजह से Anita Desai को बुकर प्राइज के लिए शॉर्टलिस्टेड किया गया था, ये मैं आपको बता रहा हूं। ये तीनों के तीनों वर्क जो हैं इनकी वजह से ही Anita Desai को दोस्तों बुकर प्राइज के लिए शॉर्टलिस्टेड किया गया था। लेकिन ये वर्क जो है इसके लिए उन्हें मिला था Sahitya Akademi Award. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो है वो ए है। I hope चीजें आपको अभी तक समझ में आ रही हैं। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की तरफ। Who is called the mother of the Indian psychological novel? Indian psychological novel की मदर कौन कही जाती है? तो चार ऑप्शंस दोस्तों अगेन आपके सामने हैं। पहला है दोस्तों कमला दास, दूसरा है अमृता प्रीतम, तीसरा है सरोजनी नायडू और चौथा है Anita Desai. दोस्तों मैं आपको बता देता हूं ये चारों ही फीमेल हैं, चारों का नाम ही दोस्तों इंडियन राइटर्स के अंदर काउंट किया जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर जो है दोस्तों mother of the Indian psychological novel कहलाती हैं Anita Desai.
क्वेश्चन नंबर एट है, when did Anita Desai complete BA in English literature? Anita Desai ने कब इंग्लिश लिटरेचर में बीए किया था? ठीक, इसमें आपको ईयर बताना है। 1956 में किया था, 1957 में किया था, 1958 में किया था, 1959 में किया था। तो आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो मैं आपको दोस्तों इसका करेक्ट आंसर बता देता हूं। इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों उन्नीस सौ सत्तावन। उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने ग्रेजुएशन किया था, मतलब कि बीए किया था इंग्लिश लिटरेचर में। कहां से दोस्तों? दिल्ली यूनिवर्सिटी से। दिल्ली यूनिवर्सिटी से क्या किया था दोस्तों? ग्रेजुएशन किया था। तो इसमें आपके दो क्वेश्चन सोल्व हो गए कि इन्होंने कब किया था, उन्नीस सौ सत्तावन में किया था। कहां से किया था? दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया था। इसके साथ ही दोस्तों मैं एक और चीज बताता हूं आपको, उन्नीस सौ अट्ठावन में इन्होंने शादी की थी। ये मैरिड, अगर इनकी ईयर आता है कि when Anita Desai got married, तो उन्नीस सौ अट्ठावन इसका करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों इन्होंने अपना ग्रेजुएशन इंग्लिश लिटरेचर में किया था उन्नीस सौ सत्तावन में, बी इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, which novel brought Anita Desai international fame? International fame मतलब कि जिस नोवेल की वजह से Anita Desai पूरे संसार में, पूरी दुनिया में फेमस हो गई, मतलब जिस वर्क ने इनके लिए इंटरनेशनल फेम हासिल किया था वो कौन सा नोवेल है? तो दोस्तों ये नोवेल भी वही नोवेल है जिसके लिए इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया था, fire on the mountain. Fire on the mountain की वजह से ये इन्हें इंटरनेशनली फेम मिला था। दो हज़ार चौदह में दोस्तों पद्मा भूषण अवार्ड मिला था इन्हें। नाइनटीन सेवेंटी एट में मिला था दोस्तों साहित्य अकेडमी अवार्ड। किस वर्क के लिए? इस वर्क के लिए, और इसी वर्क के लिए इन्हें इंटरनेशनली फेम भी मिला। Who among these won Sahitya Akademi award? आपके सामने दोस्तों चार ऑप्शंस हैं, चारों ऑप्शंस में से आपको ये बताना है कि किसको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला है। तो दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि मैं Anita Desai को आपको पढ़ा रहा हूं तो अनीता दे, Anita Desai ही सिर्फ एक ऐसी राइटर हैं जिन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था, नहीं, ऐसा नहीं है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, कमला दास को भी साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। कब मिला था इन्हें कमला दास को दोस्तों? नाइनटीन एटी फाइव में मिला था। इसके बाद दोस्तों निजिम इज़ीकिल को भी साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। कब? नाइनटीन एटी थ्री में मिला था। अनीता देश को, Anita Desai को कब मिला था दोस्तों? नाइनटीन सेवेंटी एट में मिला था। इसका मतलब इन तीनों को मिला था, ऑल ऑफ the above इसका करेक्ट आंसर है, डी इसका करेक्ट आंसर है। I hope दोस्तों ये दस क्वेश्चंस आपको अच्छे समझ में आए होंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।